CBSE board के जितने भी प्राइवेट कैंडिडेट्स हैं और जितने भी रेगुलर कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए एक बहुत ही ज़रूरी खबर जो कि नव भारत टाइम्स की मदद से हम आपको पहुंचाएंगे। यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि दस सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं की बोर्ड एग्जाम डेट घोषित, यानी कि सीबीएसई दसवीं और बारहवीं की बोर्ड एग्जाम घोषित कर दिए गए हैं और रिजल्ट की भी आई है सूचना, यानी कि प्राइवेट कैंडिडेट्स और रेगुलर कैंडिडेट्स दोनों के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को देखते रहिए। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई ने क्लास ट्वेल्थ के रिजल्ट 2021 और 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षा को लेकर एक ज़रूरी जानकारी दी है। ऑफिशियल वेबसाइट cbse.gov.in या फिर cbse.nic.in पर दो अलग अलग नोटिस भी जारी किए गए हैं। सीबीएसई क्लास 12 रिजल्ट 2021 के संबंध में बोर्ड ने कहा है कि स्कूल्स द्वारा परिणाम तैयार करने की अंतिम तारीख 22 जुलाई से बढ़ाकर 25 जुलाई कर दी गई है। वहीं सीबीएसई ने क्लास ट्वेल्थ सॉरी टेंथ और ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम की भी सूचना दे दी गई है। बोर्ड ने कहा है कि प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए ये परीक्षाएं अगस्त सितंबर 2021 में ली जाएगी। परीक्षा 16 अगस्त 2021 से शुरू होकर 15 सितंबर 2021 तक आयोजित की जाएगी। रिजल्ट भी कम से कम समय में घोषित किया जाएगा। सीबीएसई ने यह भी कहा है कि यूजीसी के साथ मिलकर कॉलेज एडमिशन शेड्यूल इसी प्रकार तैयार होगा जो छात्रों के हित में हो। इसमें रेगुलर के साथ साथ प्राइवेट स्टूडेंट्स का भी ख्याल रखा जाएगा। बोर्ड ने कहा है कि यूजीसी ने 2020 में भी ऐसा ही किया था। गौरतलब है कि रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए बोर्ड एग्जाम रद्द होने के बाद यह मुद्दा उठ रहा था कि प्राइवेट कैंडिडेट्स की परीक्षा क्यों ली जा रही है, रेगुलर की तरह ही प्राइवेट स्टूडेंट्स के एग्जाम क्यों कैंसिल नहीं किए गए हैं। जाने इस पर बोर्ड ने क्या जवाब दिया है। प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए दसवीं बारहवीं बोर्ड एग्जाम कराए जाने को लेकर सीबीएसई ने सफाई दी है कि बोर्ड ने कहा है कि रेगुलर स्टूडेंट्स की तरह प्राइवेट कैंडिडेट्स का रिकॉर्ड ना तो स्कूल्स के पास है और ना ही सीबीएसई के पास होता है। उनके ना तो यूनिट टेस्ट लिए जाते हैं और ना ही मिड टर्म और ना ही प्री बोर्ड एग्जाम। ऐसे में बिना बोर्ड एग्जाम उनका रिजल्ट बनाने का कोई आधार मौजूद नहीं है। यह बात सुप्रीम कोर्ट के समक्ष भी रखी जा चुकी है। यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं सीबीएसई का ये नोटिस आप देख पा रहे हैं, ये सीबीएसई का नोटिस है।